कोकुरुच ठीक है स्टार्ट करने जा रहे हैं पहला पॉइंट रहेगा क्लासिपिकेशन वर्गी करण ठीक है फाइलम और्थो पोड़ा क्लास इंसेक्टा इंसेक्टा का मेन करेक्टर होता है है इसका मेन करेक्टर है ओके ओर आपको बताई है ठीक है एक फैमेली ओर डालोगे इसके जैसे ही ठीक है बस आपको यह कौन से ओगए बोलो और जीनास और इस पेसीज ठीक है अमेरिकाना ठीक है यह क्या है भोलो इस पेसीज क्या है भोलो प्लेरी प्लेंटा ठीक है और अमेरिकाना ठीक है अमेरिकाना ओके तो यह जो मैंने लिखा वो तो क्या हो गया क्लासिपिकेशन ठीक है इस पूरे के अंदर आपको यह पक्का पता होना चाहिए कि जो Cockroachers की कौन सी class होती है Insects Insects मतलब सबसे बड़ी class है यह पूरे Animal Kingdom की सबसे बड़ी class कौन सी होती है Insects होती है Clear और जिसको character होता है कि इसमें 6 legs होते है तो Hexapoda भी कहते है Clear कभी यह नाम नहीं हो और यह हो तो भी टिक कर सकते है क्योंकि बात एक ही है Clear क्योंकि Insects क्लास का main character होता है Hexapoda मतलब 6 legs का होना ठीक है अब क्या होता है कि कौकरूच जर्नली स्टूडेंट को बहुत तफ लगता है Clear अगर मुझे easy बनाना है तो आपको इसको बहुत systematic तरीके से study कराना पड़ेगा एक एक चीज आपको याद कराने पड़ेगी क्योंकि इसमें words चीजें बहुत सारी है याद करने की लेकिन आपको easy लगेगा सबसे पहले तो मैं आपको एक बार कोकरूच की feeling देता हूँ कि कोकरूच होता कैसा है Clear बुलो उसके किते parts होते है Head, Thorax, Abdomen जिससे हम बाद में जब एक एक पार study करें तो समझ में है Clear तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर सबसे पहले structure of कोकरूच Clear ओके यूं लाइप में कोकरूच बहुत देखा होगा लेकिन मैं आपको कोकरूच थोड़ा अपने हिसाब से आपको याद कराने के हिसाब से बता रहा हूँ ठीके ओके ऐसा नहीं है कि सर का कोकरूच कुछ अलग है ठीके कोकरूच वोई है बस थोड़ा समय आपको ठीके इस हिसाब से बता रहा हूँ कि आपको मेरी बास समझ में आए ठीके पहले मत बनाना ठीके ठीके ध्यान देना ये कौकरू छे एक रही डाइग्राम बनाया मैंने जिसमें ये तो आप जानते ही हो क्या है बोलो एंटी नहें नो प्रॉब्लम वन पेर ठीके बोलो वन पेर एंड जेगमेंटेड क्लियर वन पेर एंड क्या होती बोलो segmented ठीक है one pair and segmented ठीक है यह क्या है compound eye क्या है भोलो compound eye ठीक है okay responsible for vision ठीक है मतलब इसमें देखने के लिए responsible compound eye होती है यह है simple eye clear simple eye और यह होती है vestigial मतलब अवसेशी है ठीक है इसका मतलब इसमें देखने के लिए responsible कौन से होई compound eye होई clear और compound eye की unit होती है omitids क्या होती है omitids एक compound eye में 2000-2000 compound omitids unit होती है और इसमें special type of vision मौचेग vision पाई जाती है मतलब support that cockroach इसको देखे या किसी को देखे clear तो cockroach में क्या होता है जिसको भी देखता पहले उसके 2000 टुकड़े बोलो उसके आंग में बनते है कितने टुकड़े बोलो 2000 फिर 2000 जुड़कर के एक image बनती है इसको बोलते मोजे काई clear क्योंकि इसके अंदर जो compound आई है उसकी unit है omitids और एक compound आई में 2000 omitids होते है clear तो ये तो अभी मैं आपको ऐसे verbally बता है बाद में आपको लिखा होगा clear फिर मैंने कहा ये क्या है head है क्या है बोलो head है फिर ये इसका thorax है clear बोलो होता है क्या है कि head जो है वो embryo stage में six segmented होता बाद में fuse हो जाता है बाद में क्या हो जाता बोलो fuse हो जाता है और मैंने कहा fuse हो कर के fuse हो कर के क्या हो जाता बोलो ठीक है एक segment वाला तो embryo stage में head में किते segment होता है six और बाद में किते होते है एक ही होता है clear सब यहां पर इतना सा लिए सिक्स सेग्मेंट ठीक है फियूज आप से में करो सेंग्मेंट बोलो जुड़कर ठीक है जुड़कर एक हैड ठीक है बनाते हैं ठीक है बनाते हैं बास समझ में में एक ही segment होगा मेरी बात समझ्झ में और six segment जूड़कर मतला embryo stage में किते होते हुए छे होते हैं फ्रेक्समें। तीन सेग्मेंट होतyor embryo stage में ऑर बोलो äh adult developed cockroach में भी clear one-two or three जो यह वाला होता है इसको बहुत है प्रो-ायथ ठीक है इसको बोलते हैं मीजो थोरेक्स क्या बोलते हैं मीजो थोरेक्स और इसको क्या बोलते हैं मेटा थोरेक्स क्लियर मतलब एक बार मैं यहीं पर सारी बाते बता रहा हूं क्लियर ओके बोलो मैंने कहा थोरेक्स में किते सेगमेंट होते हैं तीन सेगमेंट होते हैं क्लियर बोलो एक प्रो थोरेक्स एक मीजो थोरेक्स और एक मेटा थोरेक्स क्लियर और इस थोरेक्स के अंदर बोलो मैंने कहा इसकी खासियत क्या है कि इस पर थ्री पेर लेक्स होती है क्लियर और टू पेर विंग्स होती है क्लियर यह किसकी खासियत है बोलो थोरेक्स की इसकी खासियत है बोलो थोरेक्स की क्लियर कि इसमें क्या होता है कि बोलो तीन सेगमेंट होते हैं बोलो प्रो थोरेक्स मीजो थोरेक्स और मेटा थोरेक्स और मैंने कहा इसमें थ्री पेर of legs होती है, और two pair of wings होती है, clear, तो मैंने कहा, यहां पर two pair of wings के अंदर, बोलो ये ऐसे बना रहा हूं, clear, ध्यान से समझे ना मेरी बात को, ठीके, ये ऐसे, ठीके, ये जो four wings होते हैं, clear, ये four wings होते हैं, और उड़ोने में कोई help नहीं करते हैं, थाम कैम क्या होगा कि जो ये चोटे हीं लिम्प्स होंगे clear, उनको ये क्या करेगा, बोलो, उनको क्या करेगा, ढक्के रखेगा, clear, ये छोटे होते हैं, और जो मेन उड़ने में काम आते हैं, वो कौन से होते हैं, बोलो, ये hind links होते हैं, clear, okay, ये मैंने बनाया, ठीके, तो ये कौन है, बोलो, hind limbs होते हैं, hind wings होते हैं, clear, okay, और मैंने कहा आपको, बोलो यह hind wings है और यह four wings है और यह मैंने कहा यह work क्या है इनका यह है बोलो, addiction hind wings ठीक है बोलो co covered ठीक है covered रखते है ठीक है, ओकी, और यह, जो hind links है यह membraness होते है, clear membraness होते है ठीक है, और यह तो لेधरी होते हैं, ठीक है, और मैंने कहा यह है पुलो फोरे में ठीक है और ने में अब भ Calendar आप सुर्जा-अभी होते हैं ठीक हैं यानि विंग्स दो पेर होते हैं लेकिन वास्तामें आप अपक्रूज कोउडने में एक ही पेर कम आता है फिर मैंने का जो हमारा thorex part है clear उसमें कितनी legs होती है बोलो उसमें 3 pair legs होती है clear तो यहाँ पर तो अभी मैं ऐसी ही बना दू ठीके ऐसी मैंने ठीके okay ये okay बाद में कैसे ये चलता है वो पूरी इसकी style भी बताओंगा ठीके अभी तो मैंने ऐसी बना है समझ गे बहुए आपका Okay ये क्या बना दी three pair भूलो Lego भना दी clear uhEROника में क्या में क्या होगा सब कुछ कित्रे सेगげंट होंगे क्या होंगे सारी वांज़् नाम सब कुछ बताऊंगा Okay अब ये मैंने कहा आपका यहां से यहां तक यह तो 123 तो होगे हैं तीन सेगमेंट 12345678910 मैं कॉंटिंग कर रहा हूं इसका मतलब हुआ कि यह होता है क्या होता है और मैंने कहा यह क्या है अब्डो मन है ठीक है जो एक बार आपको मेरी बात समझ में आई हो ठीक है मैंने का abdomen में किते सेग्मेंट होते हैं 10 सेग्मेंट होते हैं embryo stage में किते होते हैं 11 होते हैं अभी जब आपको मैं लिखाओंगा तो segment में embryo का अलग और adult का अलग आपको बता दूगा clear एक बार यह है कि कोख्रूच की जो बोड़ी होती है उसमें हर सेग्मेंट पे काइटेनियस प्लेट्स होती है क्या होती है काइटेनियस प्लेट्स होती है क्लियर बूलो आप से में बूलो उपर होती है आपका टर्गाइड प्लेट, नीचे होती है, स्टराईड प्लेट और दोनों तरब लेट्रल में होती है, आपका प्लूरा प्लेट, Clear? और ये प्लेट्स जो आपस में है, वो और्थो पोड़ियल मेंब्रेन से जूड़ी होती है, Clear? कि यह जो ज़िसकी जो बोलो आम सेमेंगे रहा हूं जिसको प्रो न ट्रे सेमेध में गरी चैनी करी पॉर्ल फोर टोर प्री एक D होता है कि वह इस नेक पूरा ख़ल कीई भेरेता है क्लिया हैने को क्या रेता equipment Roblo दो कवर्ड किये हुए रहता है ठीक है यह जो मैं आपको बना रहा हूं ठीक है यह क्या है बोलो एक्जोस्क्लेटन है एक्जोस्क्लेटन हर सेग्मेंट पर रहता है और जो उपर होती है उसे हम तरगाइड केते है निचे वाले को कुई रहता है बाद साइड वाले को प्लीरा केते है और यह प्लेट अपस में बुलो और तो पॉड्यालgestect जो प्रो थोरेक्स की बुलो एक्षोस कलेटर ने वह थोड़ा बड़ा होता है जो नेक को भी कहा रहता है कवर रखता है इसलिए हमें बाहर से उसकी गर्दन दिखाई नहीं देती है बासमझ मैं तो यह जो मैंने बनाया है यह एक तरह से आपको मैंने कौकरूच का रे डाइ उनके नाम क्या बोलो सब कुछ लेबियम क्या लेब्रम क्या हाइपो थोरेक्स क्या मेकजिला क्या मेंडूल बल क्या कितनी संग क्या सब कुछ मैं आपको बचाओंगा क्लियर मतलब हम जो स्टेडी करेंगे पहले हेड को पूरा स्टेडी करेंगे फिर थोरेक्स को स्टेड करेंगे फिर abdomen में आएंगे clear बोलो unisexual होता है sexual dimorphism पाये जाता है male female cockroach को easily पेचाना जा सकता है अगर आपको cockroach का थोड़ा idea हो clear तो I think यह जो मैंने बनाया आपको एक बार समझ में मतलब पहले यह picture दिमाग में आपके रहना जरूरी है तो cockroach आपको समझ में आएगा clear तो I think यह जो मैंने आपको बताया समझ में आए बोलो आपको clear उसके अलावा cockroach की जर्नल बाते कोट्रूल नात्रिचर होता है बोलो nectarial होता है cockroach omnivorous होता है जो मिल जाए वो खाले रोटी मिल जाए वो खाले बोलो आप छोटे मोटे कीड़े मकोड़ा मिल जाए वो खाले ऐसा ही है अच्छा हम भी ऐसा ही है बोलो हम भी क्या है all humans we are omnivorous clear बोलो इंसान भी किसी को नहीं छोड़ता है बात समरो ना की में क्या बोलना समन्ने बोलो बहुत सार एसे country जी है लोग सांपको भी खाते है जांस बोलो सबको खाते हैं न तो मेरे कहने का मतलब ए कि human भी क्या होता है omnivorous और ये भी क्या होता है omnivorous और रात्री में निकलता है उन्टो सबको पता है clear तो आई थिंग आप पहले इतना नोट करोगे फिर हम एक एक करके स्टेडी करेंगे क्लियर ओके क्लियर ओक एक करेंगे क्लियर ओक एक करेंगे मेरी बात समंग में आए बोलो ओके यह तो क्लासिफिकेशन बताया है सबका अपना एक ही पेटर ने स्टेडी करने का ठीक है ओके और इसमें मैंने आपको थोड़ा यह कॉक्रोज की पिच्चर बताई ठीक है झालिए करेंगे झाल झाल ठीक है होगे है नौट बोलो यह यह मैंने रे डाइग्राम बनाया है थोड़ा आपको दिमाँ में पिच्चर बनाने के लिए ठीक है और सल सक्षछे सबस्दें आपको दो यह झाल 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 ठीक है इतनी बात समझ में और बताओं आप में बहुत सारी बात है ठीक है नंबर सिक्स एक बार ध्यान देना मैंने कहा ठीक है मेटा मेरिक सेगमेंटेशन ठीक है बोलो पस्तित ठीक है केवल केवल आउटर सेगमेंटेशन सेगमेंटेशन ठीक है केवल आउटर सेगमेंटेशन बात समझ में जबकि जो अर्थ वोम था उसमें आउटर और इनर दोनों सेगमेंटेशन ठीक है अच्छा नंबर सेवन अब आप छोटी-छोटी बाते ध्यान देना मैंने कहा यह कैसा होता है रात्री चर ठीक है बोलो समझ जाओगे रात्री चर एंड बोलो ओमनी ठीक है ओमनी वारस ठीक है ओमनी वारस मतलब सर्वाहारी ठीक है एनिमल ऐसा लिख तो इतना सोट हो समझ जाओगे बोलो एक तो यह नॉक्टुरियरल होता है और ओमनी वारस होता है ठीक है रात्री चर होता है और सर्वाहरी होता है मेटामेरिक सेग्मेंटेशन इसमें पाया जाता है ठीक है उसके बाद बोलो बोडी मैंने कहा कलर की बात करें तो हमारे इंडिया में ज्यादा तर black and brown ठीके बोलो मैंने कहा color ठीके वाले cockroach ही देखने को मिलते हैं बाकी tropical में बहुत सारी जगे green और दूसरे color के भी होते हैं बट हमारे इंडिया में ज्यादा तर cockroach black और brown color के होते हैं ठीके dark brown color के उसके बाद number nine की बात करो इधर दियान दो मैंने का head ठीके बोलो जो head होता है वो neck के द्वारा head नास्पति के peer shape होता है और neck के द्वारा thorax से 90 degree के angle पे इस्तित होता है जिसको हम hypogenthous head कहते हैं clear क्या बतारों head मतलब आपको मैं ऐसे picture बनाऊँ मैंने कहा बोलो आपको imaging करो ठीके imaging करो ऐसे ठीके ठीके तो ये तो कौन है head और ये angle कितना है बोलो ये angle कितना है 90 ये कौन है बोलो thorax और ये बीच में क्या है neck ठीके तो मैं क्या बतारों head बोलो neck की साहिता से साहिता से साहिता से thorax ठीके thorax से 90 degree पर पाया बोलो जाता है ठीके जाय जाता है जिसे जिसे हाइपो मैंने कहा genthus बोलो hypo genthus head ठीके केते है hypo genthus head केते है head केसा होता है pierce m naspati के अकार का होता है ठीके मैंने कहा head बोलो naspati ठीके naspati बोलो मैंने कहा peer sap naspati के बोलो आपसे मैं करूं के sap जैसा होता है ठीके होता है उसके बाद यहाँ पर number 10 में क्या बता रहा हूं मैंने कहा यहाँ पर head ठीके head पर बोलो एक pair segmented clear segmented antenna clear antenna बोलो उपास्तित होती है clear और हर antenna पर क्या होता है sensory receptors उपास्तित होता है clear मैंने कहा antenna antenna पर बोलो sensory sensory मैंने कहा receptors बोलो receptors उपास्तित होते है clear कैसे receptors उपास्तित होते है sensory receptors उपास्तित होते है clear okay number 11 मतलब कॉक्रूज को कहीं पर भी खाना वाना है रात को निकलेगा पता चलेगा नहीं चलेगा किसे पता चलेगा signal आएगा उसको वा समने ना उसके बाद क्या बता रहा हूँ head पर ठीके है आप से मैं कहे रहा हूँ मैंने का head पर एक जोड़ी one pair simple eye clear simple eye जिसको हम OC loss भी कहते है ठीके उपस्तित होती है ठीके उपस्तित होती है बुलो फिर क्या बता रहा हूँ simple eye आवसेसी होती है मतलब किसी भी तरह की वीजन में कोई काम नहीं करती है simple eye मैंने कहा बो वैस्टी जियल ठीके बोलो आवसेसी आवसेसी होती है ठीके होती है उसका मतलब हुआ main cheese number बोलो 12 point very important clear कि इस head पर एक जोड़ी compound आई होती है clear मैंने कहा head ठीके पर वन पेर वन पेर क्या होता है बोलो compound आई संयूक्त आई clear compound ठीके आई मैंने कहा one क्या होती है बोलो compound ठीके compound compound आई ठीके compound आई मतलब हिंदी में क्या बोलूँगा संयूक्त ठीके बोलो आखे ठीके बोलो compound आई उपस्तित होती है ठीके उपस्तित होती है बहुत सी बार पुछा गया है unit of compound आई कंपाउंड की एक unit को क्या कहते है ओमेटीडिया clear मैंने कहा अब compound आई ठीके compound आई की unit ठीके इक आई को हम क्या कहते है बोलो आउमेटीडिया ठीके एक compound आई में किती ओमेटीडिया होती 2,000 क्या होती है 2,000 क्या लिख रहा हूं मैं बोलो एक compound आई clear एक compound आई में 2000 थाउजेंड बोलो 2,000 मैंने कहाомeti dia बोलो होते हैं ठीक मै कितनी hootी है बोलो टो हजार, क्रियर डी lane अब क्या होता है कि यहाँ पर बोलो क्या बता रहला हूं मैंने कहा कॉकरुज क्लियर कॉकरुज मैं में मोजेक मोजेक घल्यी Kan yan मोजेक मैंने का मोजेक यहाँ पर लिख रहाऊ टाइप ओफ वीजन clear या मोजेक वीजन लिख दू बोलो clear यह एकजाम में अक्सर पुछा जाता है मोजेक वीजन clear बोलो मोजेक द्रस्टी ठीक है बोलो मोजेक वीजन पाई जाती है ठीक है पाई जाती है तो किसको कहते मुझे एक वीजन ध्यान से समयना सपोदेट यह है कौकरुच की कमपाउंड आए जिसमें कितनी यूनिट है ऐसी 2000 क्या है बोलो 2000 ऐसे रे डाइग्राम बना के बता रहा हूँ यह तो क्या है बोलो कमपाउंड मैंने कहा आई क्लियर और इसमें यह क्या है बोलो मैंने कहा 2000 क्या है बोलो यह ओम में टी डी या क्लियर जिसको यूनिट बोलते है अब इसको देखना है किसी मेडम को क्लियर बोलो किसी लड़की को देखना है बात समयना ठीक है बोलो किसको बोलो बात समयना इसको ठीके अब क्या होगा पहले क्या होगा इसकी आंक में बो आप से मैं करूँ इस लड़की की कितनी इमेज बनेगी बो दो हजार clear, बो आप में करो 2000, बो आप में करो मैंने कहा बो 2000, ठीक है, image, image, बो आप में करो मैं, divided, clear, बो डिवाइडेड होती है, ठीक है, और फिर क्या होता है, बो इन 2000 से मिल कर एक image बनती है, ठीक है, in 2000 मैंने कहा image से मिलकर clear मिलकर एक image एक image बनती है ठीक है तो ऐसे को क्या कहते है बोलो मोजे एक विजन नहीं समझ नहीं है तो आपको खाली यह फिलिंग्स दे रहा हूं मुझे तो इस नाम से मतलब है clear और समझे नहीं समझे भूलो मेरे कहने का मतलब है हमारे दिमाग में पिच्चर बनाना है clear कि यह compound i wasik vision क्या होता है और यह आपको बार-बार यह word लिखकर करके आपको यह याद करना कि इसकी compound i की unit क्या होती एक्जाम में तो यह पूछा जाएगा कि compound i कितनी होती है compound i की unit को क्या कहते है एक compound i में ometidia कितनी होती है और इसमें किस type की vision पाई जाती है क्लियर तो यह मैंना आपको किस के बारे में आज पड़ा है एक के बारे में बता है और हेड में सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज एक मौट पार्ट और एक कंपाउंड आई क्लियर बात समझ में बोलो बाकि एंटी ना इंटी ना सब ध्यान रहते हैं बात समय ना ओके तो एक बार प्यार हो गया कौकरूस से फिर कोई देकत नहीं है ठीक है झाल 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 मेरी बात समझ में आए बोलो ठीक है चोटी चोटी बात ते यह इनों सीटी सोट में लिका समझ गये बोलो नेक्टूरल ठीक है और ओम्निवारस समझ गये बोलो ठीक है कुछ भी खा लेता है ठीक है गली शड़ी चीज को हो या रोटी हो सब्जी हो आप समय के रों कुछ भी हो मीटाई हो बोलो छोटे जीव जन्तू तो कुछ भी खा लेता है ठीक है ओके और इसको देखना तो का आपको भी क्या बनना पड़ेगा रात रिचर ठीक है और समझे समझे बोलो ज्यादा रात को निकलते हैं ठीक है बात समझ में आए बोलो यह वाला अटा दू ठीक है और यह वाला जो पार्ट बताया मैंने वेरी इंपोर्टेंट ठीक है यह ओमें टीडिया तो कितनी बार एक्जामों में पुछा गया यूनिटॉप कंपाउंड आई क्या होता है ठीक है किस टाइप की वीजन होती है किस टाइप की वीजन है किस टाइप की वीजन होती है आज हमने कोकुरूज का क्यों कितना पार्ट देखा है हेड़ेड बास हमरें ना ओके करल हम देखेंगे थोरेक्स और एब्डोमांड फिर इसके सिस्टम के बात करेंगे कुझ उला आप का कुझ एब्ड़ेड़ें देखेंगे बात करी वीजन होती है किस टाइब खादान प्रूमांड देखा है झाल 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 झाल